ऐसे ही जो मॉक का स्कोर अगर आपका कम है तो किसी कारणवश होगा, उस कारण में घुसो, ठीक है। लोगों के, टीचर्स के कमेंट बॉक्स को जाके पोल्यूट मत करो कि सर मेरे मॉक में नंबर नहीं बढ़ रहे हैं, क्या करें, इससे नंबर नहीं बढ़ेंगे तुम्हारे। आप Mock Test में अगर मार्क्स नहीं आ रहे हैं देन आपको एनालिसिस करनी पड़ेगी बैठ के कि कमी कहाँ है, वो पता करना बहुत आवश्यक है। दो तरह की क्लासिकल, अ, इश्यूज आते हैं। पहला एक मिस्टेक, मतलब कि जो तुम कर रहे हो ना वो भी गलत हो रहा है, है ना। इसको कहते हैं ना टाइम भी दिया और टाइम देने के बाद क्या हुआ, नंबर भी माइनस में मिला, उससे अच्छा ना दिए होते टाइम। तो मिस्टेक्स तो सबसे वर्स्ट काइंड ऑफ थिंग्स हैं जो आपके साथ एग्जाम में घट जाती हैं। तो मिस्टेक पैटर्न देखना बहुत जरूरी है कि भाई you know what is the pattern of the mistake. Mistake में हमेशा एक पैटर्न होता है, you make similar kind of mistake always. तो इसकी अवेयरनेस बहुत जरूरी है और इसके लिए आप एक मिस्टेक के लिए डायरी बना सकते हो, जिसको बोल सकते हो आप diary of mistakes, right, diary of mistakes. तो इस मिस्टेक डायरी में आप मॉक्स में गलत हुए सवालों को लिखो। इससे क्या होता है, अवेयरनेस बढ़ती है कि मैं इस तरह की मिस्टेक्स करता हूं, और ये डीप अवेयरनेस आपको उस तरह के मिस्टेक से बचा लेगी। प्लस आप अवेयर हो, प्लस आप अवेयर हो कि अगर इस तरह की मैं गलती करता हूं तो हर मॉक के पहले आप अपनी मिस्टेक का पैटर्न देख सकते हो, एंड देन आप अपने आप को एक इंस्ट्रक्शन दे सकते हो कि आज केयरफुल रहना है, इस तरह की मिस्टेक नहीं करनी है, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा एक चीज मॉक से पता लगती है कि कुछ टॉपिक्स ऐसे होंगे या कुछ टॉपिक के भीतर कुछ टाइप के ऐसे सवाल होंगे जहां पर आप फंस रहे हो या टाइम ज्यादा ले रहे हो। मान लिया किसी मॉक को आप, आपने मतलब किसी मॉक में आपको पता लगा कि ये वाला पर्टिकुलर सवाल जो मैंने इतने सेकंड में किया उसका एवरेज अटेम्प्ट टाइम बाकी लोगों का इतना था और हमने तो बहुत टाइम दे दिया उसमें, और ये इस टॉपिक में बार बार हो रहा है इस टाइप के सवाल में, वो टॉपिक या फिर वो सवाल आपको उस तरह के सवाल या उससे जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट आपको रिवाइज करने की जरूरत है। तो ये मॉक की जो एनालिसिस है ये आपको एक, आपका एक फीडबैक मैकेनिज्म है, राइट, फीडबैक मैकेनिज्म है। और एक चीज़ ध्यान रखना, मॉक देना ही काफ़ी नहीं है, मॉक की एनालिसिस करके उससे वो फीडबैक निचोड़ लेना और फिर उस फीडबैक पे काम करना। तो जो टॉपिक्स या टॉपिक के भीतर कोई सब टॉपिक जो जो कहते हैं ना जिसमें तुमसे गलतियां हो रही हैं ज़्यादा या आप समय ज़्यादा दे रहे हैं, उसके लिए रिवीजन और प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा, तब जाके यहाँ इंप्रूवमेंट आएगा।